आज बहुत से लोग, कम से कम 400 साढ़े चार सौ लोग जेलों के अंदर हैं। अब जो शोर मच रहा है कि उनको छोड़िए, उनको छोड़िए, अब उनको छोड़ते हैं तो मुझे लगता है छोड़ने के तुरंत बाद दोबारा हो सकता है। आप किसी, हाँ, किसी विदेशी को आप बुलाइए, उसको पूछिए, दोनों शब्द बुलवाइए, बोलो gurgaon, वो गौरव, गौरव गाँव कहेगा, और उसको gurugram, he will pronounce is better than Gurgaon. जहाँ तक नरेंद्र भाई मोदी का विषय है, डे टू डे किसी एक्टिविटी में नरेंद्र भाई मोदी कोई इंटरफेयर करते हैं ऐसा नहीं है।
बहुत सालों के बाद हरियाणा में कोई नॉन जाट सीएम बने हैं और उसके तुरंत बाद ये जो अभी हम Jat agitation, Jat quota agitation जो चल रहा है वो अभी अभी तो थोड़ा कम है, पर सुनने में आ रहा है वो फिर से हो सकता है कुछ। लेकिन इसका कितना लिंक, इस एजिटेशन का कितना लिंक इस बात से है कि आपके सीएम बनने के बाद वो जो पूरा कम्युनिटी है उसको एक सत्ता खोने का जो एंग्स्ट है उससे वो it is not being able to come to terms with that, तो उसका कितना वजह है?
ये बात ठीक है कि जितने समय हरियाणा बना हो गया उसमें ज़्यादातर समय तो जाट ही मुख्यमंत्री रहे हैं, और जाट और नॉन जाट के अलावा एक जो बड़ा फैक्टर और है जो इस समय के इस एजिटेशन के पीछे मुझे दिखाई देता है कि सत्ता के गलियारों में बहुत से ऐसे लोग जो भ्रष्टाचार को बढ़ावा देते थे, भ्रष्टाचार में लिप्त थे, यानी ये मान के चलें कि भ्रष्टाचार भी उनका एक, यानी दलाली करना उनका एक व्यवसाय बन चुका था, और ये बड़ी संख्या में लोग थे। लेकिन हमने आते ही जितने मेथड अपनाए उस सारे तरीकों में फोर्थ फ्लोर तो कम से कम उन सब दलालों से खाली हो गया। और जब ये खाली हुआ तो सैकड़ों की हज़ारों की संख्या में डेली जो चंडीगढ़ आने जाने वाले लोग चक्कर काटते थे, चाहे मंत्रियों के, चाहे चीफ मिनिस्टर के, चाहे एम एल एज़ के, चाहे चेयरमैन के, चाहे अधिकारियों के, और उसमें से जो उनके सिस्टम चलते थे भयंकर थे वो, क्योंकि मैंने वो देखा है सारा। हम भी जब बंसीलाल की सरकार के अंदर यानी साझेदारी हमारी थी उस समय भ्रष्टाचार था नहीं, नहीं था, ऐसा नहीं है। और ख़ास करके ये जो शराब का कारण था, शराब के, शराबबंदी के कारण से और शराब को बिकवाने करवाने में जो अंदर अंदर सारी चीज़ें चलती थी हमने देखी ही हैं। और भी बहुत सी, ये सारा जो भ्रष्टाचार बंद हुआ और ऐसे दलालों के आने जाने पर एक प्रकार से उनको बेकार लगा कि अब आने जाने का कोई, अब वो खाली हो गए, यानी अनएम्प्लॉयड की संख्या में बहुत बड़ी संख्या वो जुड़ गई। अब ये सरकार कैसे उनको सूट करेगी? इसमें जाट नॉन जाट का विषय इतना नहीं था जितना भ्रष्टाचार को रोक करके ऐसे लोगों को उन चीज़ों से दूर करने का था। दूसरा, कुछ लोग, देखिए एक मनुष्य का स्वभाव है, स्वजातीय लोगों को कहीं ना कहीं वो आगे बढ़ते देखना चाहते हैं। जाट जाटों को बढ़ने देखना चाहेंगे, नॉन जाट नॉन जाटों को बढ़ने देखना चाहेंगे, हर बिरादरी का, हर जाति का। ये प्रबुद्ध वर्ग की बात मैं नहीं कर रहा, मैं सामान्य जनता की बात कर रहा हूँ। तो सामान्य जनता में एक ये इंस्टिंक्ट होता है, तो क्योंकि जाट मुख्यमंत्री नहीं है तो जाटों को मुख्यमंत्री अपना बनाना है, कैसे बन सकता है उनको ये तरीका, यानी लोकतांत्रिक एक तरीका है, लोकतांत्रिक तरीके से बनेगा। उसकी बजाय आज ही हम उल्टा पलटी कर दें, ये भी कहीं ना कहीं कुछ लोगों के मनों में इंस्टिंक्ट चलती है। तो वो चलती है तो वो कितना उसमें कई चीज़ों के मिला करके ये सारे उपद्रव जो हुए, कई चीज़ों को मिला करके उसका एक परिणाम है। ये भी है, भ्रष्टाचार नहीं होना वो भी है, कहीं आरक्षण का जो विषय चल रहा था, अब आरक्षण सीधा सीधा इसका जिम्मेवार ऐसा नहीं है। आरक्षण का तो हालांकि हमने समय रहते जो एक पद्धति थी उस पद्धति के माध्यम से हम इसको आरक्षण को देंगे, हमें कानून लाएंगे, बिल बनाएंगे, बिल को एक्ट बनाएंगे, एक्ट बना करके आरक्षण देंगे, इस बात पर प्राय प्राय समझौता भी हो चुका था। लेकिन अल्टीमेटली उस समझौते के बाद भी कुछ लोगों को लगा कि हमको इससे कुछ लेना देना नहीं, हमको तो कुछ उपद्रव इस नाम से खड़ा करना है। तो विद इन टू थ्री डेज वो जिस प्रकार की एक्टिविटी हुई वो बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण थी, अच्छी नहीं थी, लेकिन हमने उसको तीन दिन में कर भी किया और आगे इस प्रकार की कोई चीज़ होगी ऐसा मैं मानता नहीं हूँ, क्योंकि अब मैसेज भी क्लियर कट उनको दिए हैं कि इसका नुकसान भी बहुत होता है और इसके जो परिणाम बाद में निकलते हैं वो परिणाम बाद में भी कोई सुखदाई उनके लिए होंगे ऐसे नहीं है। हम जो दोषी हैं उनको दंडित भी करेंगे, उनको मुकदमे भी उनके ऊपर करेंगे, कोर्ट उनका फैसला करेगा, चाहे किसी को कितनी सज़ा हो, उनको हम ढिलाई देने वाले नहीं हैं। आज बहुत से लोग, कम से कम चार सौ साढ़े चार सौ लोग जेलों के अंदर हैं। अब जो शोर मच रहा है कि उनको छोड़िए, उनको छोड़िए, अब उनको छोड़ते हैं तो मुझे लगता है छोड़ने के तुरंत बाद दोबारा हो सकता है, नहीं छोड़ते हैं तो लोग सावधानी बरतेंगे कि हाँ इनके साथ जो हो रहा है उससे ज़्यादा हमारे साथ होगा। हम कानून की जो शासन है, कानून के शासन में विश्वास रखते हैं, गैर कानूनी ढंग से कोई कुछ करेगा तो बख्शेंगे नहीं।
सर एक अभी gurgaon की बात करें तो अभी आपने उसका नाम भी बदल दिया, तो थोड़ा बताएं क्यों ऐसा आपने किया?
देखिए, हर स्थान का अपना एक इतिहास होता है, हर समाज की अपनी एक सांस्कृतिक पहचान होती है। तो जहाँ तक स्थान का नाम है उसकी एक ऐतिहासिक एक उसकी वजह है। बहुत से लोगों की एक मांग बहुत समय से ये चल रही थी कि इसका नाम gurugram किया जाए, और उसके पीछे यह है कि ऐतिहासिक नाम इसका gurugram ही है। गुरु द्रोणाचार्य के नाम से इसके गांव की नींव पड़ी है। गुरु द्रोणाचार्य का ये स्थान था जिन्होंने कौरव पांडवों को धनुर्विद्या की शिक्षा दी थी। तो इसलिए उस नाम को, प्राचीन नाम को अगर दोबारा से लाते हैं, करते हैं, तो कहीं ना कहीं मन के अंदर एक उत्साह पैदा करता है वो, उसमें कहीं कोई कठिनाई नहीं है। आखिर gurgaon शब्द, आ, मैं तो यहाँ तक भी आ, इस आ, बारे में जो मेरी अपनी जानकारी है कि gurgaon शब्द को उच्चारण करने में मैंने विदेशी लोगों को देखा, अभी पिछले दिनों में कई देशों में होके आया हूँ मैं, क्योंकि gurgaon मेन हमारे यहाँ आइकन सिटी है, तो gurgaon बार बार जब आता था तो वो gurgaon को प्रोनाउंस ही बड़ी मुश्किल से कर पाते थे।
तो उससे मुश्किल होगा अभी gurugram बोलने।
अगर नहीं, gurugram वुड बी ईजियर। आप किसी, हाँ, किसी विदेशी को आप बुलाइए, उसको पूछिए, दोनों शब्द बुलवाइए, बोलो gurgaon, वो गौरव गौरव गाँव कहेगा, और उसको gurugram, he will pronounce is better than Gurgaon.
जब आपका चुनाव हो रहा था, प्रचार हो रहा था, तो उस समय भी बाद में जब आप चीफ मिनिस्टर भी बन गए तो कई लोगों ने कहा कि इसलिए बने क्योंकि संघ के साथ आपका एक विचारधारा भी मिलता और आप संघ से आए हैं, तो क्लिंचिंग फैक्टर वो था। और जब मोदी जी प्रचार में थे तो वो कहते थे आप भाजपा को वोट दीजिए तो मैं नज़र रखूँगा। तो मेरे दो सवाल हैं, एक तो संघ का कितना आपको गाइडेंस है एज चीफ मिनिस्टर, और दूसरा मोदी जी कितने एक्टिवली इन्वॉल्व है स्टेट में?
देखिए, जहाँ तक संघ का संबंध है, मैं प्रचारक संघ का 1980 में बना था और प्रचारक होने का एक ही विषय होता है कि भी अपना व्यक्तिगत जो परिवार का व्यक्तिगत इन चीज़ों से थोड़ा सा ऊपर उठ करके देश समाज के लिए पूरा समय लगाना। 24 फोर आवर्स की जो एक्टिविटी होती है वो संघ की होती है। संघ के विचार को आगे बढ़ाने के लिए हम करते हैं। और जिस संगठन के कहने पर हमने हम इतना आगे बढ़ गए, इतना सेक्रीफाइस किया, इसका मतलब है कि उस संगठन के विचार का पूरा प्रभाव हमारे है अंदर है तो तभी क्या, वो कंडीशनल नहीं हो सकता, इफ्स एंड बट्स लगा के नहीं हो सकता। संघ की विचारधारा का जो प्रभाव होता है वो हमारे ऊपर भी है, देश और समाज ये हमारे लिए सर्वप्रथम है। उतनी बात लेने के बाद फिर बाद में संघ की ओर से किसी प्रकार का कोई इंटरफेरेंस नहीं होता। ज़रूर हम आपस में जब बातचीत करते हैं तो इतना ज़रूर जिसको कहना चाहिए कि एक मूल्यांकन चलता है या रिव्यू चलता है कि भाई देश समाज पहले रखा हुआ ना सामने, कहीं व्यक्तिगत चक्रों में तो नहीं फंस गए। इसलिए देश समाज पहले, जब देश समाज पहले होता है तो फिर भ्रष्टाचार नहीं होता, फिर कोई व्यक्तिगत कोई किसी प्रकार की आकांक्षा नहीं होती, तो फिर जो व्यक्तिगत परिवार होता है, ये भाई बंधु ये वो सब उनके आ, किसी भी आ, लालच में या किसी भी उस संबंध को आगे रख करके काम करने की कोई पद्धति नहीं होती। तो हमेशा एक ही बात संघ की ओर से जब भी हम मिलते जुलते हैं कि अपने टारगेट को सामने रखना, लक्ष्य को सामने रखना, तो वो पहले भी यही सीखा है, अब मिलते हैं, अभी भी यही बात होती है। कोई डे टू डे की हमारी कार्यपद्धति में किसी प्रकार का कोई इंटरफेरेंस ये संघ का नहीं होता है। जहाँ तक नरेंद्र भाई मोदी का विषय है, डे टू डे किसी एक्टिविटी में नरेंद्र भाई मोदी कोई इंटरफेयर करते हैं ऐसा नहीं है। विकास के नाते से हर चिंता वो करते हैं। विकास के प्रोजेक्ट्स जितने प्रदेशों में जो भी तय किए हुए हैं उनका मूल्यांकन वो बराबर करते हैं। यहाँ तक कि कई बार हमारी सरकार के जो चीफ सेक्रेटरी होते हैं उनके साथ सीधी उनकी पीसी भी होती है, वीडियो कॉन्फ्रेंस भी वो करते हैं उनसे।
प्रगति।
तो ऐसे वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से भी जानकारियाँ लेते रहते हैं।